कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर कल के दिन जो Fomc के मीटिंग के अंदर हुआ, उसके बाद फेड के चेयरमैन ने जो कहा उसके बारे में बात करेंगे। और भी कुछ न्यूज़ अपडेट है क्रिप्टो मार्केट के लिए इम्पोर्टेंट है, उसको कवर करेंगे और थोड़ा सा बिटकॉइन को देखेंगे और कुछ ऑल्ट कॉइन को देखेंगे।
कल रात को जो Fomc का मीटिंग हुआ वहाँ पर ब्याज दर के अंदर कोई भी बढ़ोतरी नहीं हुआ है। अब आर्टिकल के अंदर ऐसा लिखा है कि इस साल के अंत के अंदर झटका मिल सकता है, बट मुझे नहीं लगता कि अब कोई झटका वगैरह आएगा, क्योंकि प्रीवियस काफ़ी टाइम से हम इन्फ्लेशन देख रहे हैं, यूएस का मार्केट है वो डाउन भी देख रहे, साथ ही साथ काफ़ी सारे नेगेटिव न्यूज़ देख रहे हैं। हम साइकिल को समझे, न्यूज़ के सामने थोड़ा ना देखें तो आप देखें क्रिप्टो मार्केट हो या फिर यूएस का स्टॉक मार्केट हो, दोनों साथ में चलते हैं, दोनों में मंदी भी साथ में आती है, दोनों में तेज़ी भी साथ में आती है। जैसे यहाँ पर हमें एक चीज़ याद रखनी है कि बिटकॉइन का हॉल्विंग कब है, क्योंकि हम हिस्ट्री के मुताबिक चल रहे हैं, तो जो बिटकॉइन का हॉल्विंग जैसे नज़दीक आ जाता है तो वहाँ पे मंदी भी ख़त्म हो जाती है और रैली भी शुरू हो जाती है। हर बार ऐसा हुआ है। तो इस बार चीज़ अच्छी हुई है कि यहाँ पर इन लोगों ने ब्याज दर के अंदर बढ़ोतरी नहीं किया है। बट अभी भी देखें तो इसका जो ब्याज दर है फेडरल रिजर्व ने बढ़ा बढ़ा के 5.5% के आसपास पहुंचा दिया है और ये पिछले 22 सालों का हाईएस्ट आंकड़ा है। ये एक नेगेटिव बात बनती है कि 5.5% के ऊपर इस लोगों ने पहुंचा दिया, 22 सालों का हाईएस्ट आंकड़ा के ऊपर पहुंचा दिया है। बट आगे जाके धीरे-धीरे जैसे इन्फ्लेशन का आंकड़ा नीचे आएगा तो ये जो ब्याज दर है इसके अंदर कटौती भी देखने को मिलेगी। ऐसा नहीं कि फेड इसको बढ़ाते हैं फिर घटाते भी है, तो धीरे-धीरे घटेंगे। आने वाले टाइम के अंदर हम देखेंगे कि इसमें जो ब्याज दर बढ़ते थे बाद में घटेंगे और वो एक पॉजिटिव न्यूज़ बनेंगे कि पहले ब्याज दर बढ़ते थे, घटेंगे तो फ़ायदा होगा, क्योंकि लोग वापस से लोन लेना स्टार्ट करेंगे, बड़े-बड़े लोग लोन लेना स्टार्ट करेंगे। और लोन क्यों लेंगे बड़े-बड़े लोग? मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के लिए। वो स्टॉक मार्केट के अंदर भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्रिप्टो मार्केट के अंदर भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, या तो एक्सेट्रा कोई भी मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बात हो गई Fomc की मीटिंग के बारे में कि मीटिंग के अंदर ऐसी ऐसी चीज़ें देखने को मिली है। फिर 12 बजे रात को इंडियन टाइम फेड के चेयरमैन लाइव आए और कुछ बातें कही। उस बातों के अंदर उसने ऐसा कहा कि उसे कॉन्फिडेंस है कि अब ये रिसेशन है, रहने वाला नहीं है, आने वाले टाइम के अंदर रिसेशन नहीं रहेगा, या तो इस रिसेशन को ये लोग ख़त्म कर देंगे। पूरा पूरा फेड को यहाँ पर कॉन्फिडेंस है। इसने ये भी बताया है कि एटलीस्ट अब 2027 तक रिसेशन नहीं आएगा, मतलब कि मंदी नहीं रहेगा। तो एक इंडिकेशन दे दिया है कि अब 2024, 25 और 26 ये तीन साल बिना रिसेशन के चलेंगे, मतलब कि मंदी नहीं होगा, तेजी होगा, ये एक इसका इंडिकेशन है। साथ ही साथ उसने ये भी बताया कि इस साल के अंदर ये लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो इकोनॉमी है उसका ग्रोथ 2.1 परसेंट बढ़ेगा और साथ ही साथ जो जॉब है वो भी वापस लोगों को मिलेगा, जो बेरोजगार दर है वो घटेगा। ये सभी चीज़ें इसने बताई है। चलिए खैर ये सभी बातें हुई अमेरिका की। अब हम और कुछ न्यूज़ देखते हैं क्रिप्टो मार्केट के लिए। जो अमेरिका का जो अभी सब कुछ चल रहा है, इम्पैक्ट अभी तो देखने को नहीं मिल रहा है, बट लंबे टाइम फ्रेम के अंदर एक अच्छा इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। जो जो फेड ने बताया उसके हिसाब से अगर चलता है काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर Mt gox जो 2013 के अंदर हैक हो गया था, तकरीबन आठ लाख पचास हज़ार बिटकॉइन हैक हुए थे, उसने एक नया डेडलाइन दिया है। पहले तो 2022-23 के अंदर ये चल रहा था कि Mt gox से जो क्रेडिटर्स का जो पेमेंट था जहाँ पे फंस गया था उसको वापस करेंगे। 2022-23 का काफ़ी लंबा लंबा चलता रहा कि Mt gox से वो फंड वापस करेगा, बट अभी तक देखा कि फंड है वो वापस नहीं हुआ है। बट अब इसका एक नया डेडलाइन आ गया कि अक्टूबर 2023 से लेके 2024 के अंदर जो 24,000 जितने क्रेडिटर्स है, आठ लाख पचास हज़ार जितने बिटकॉइन फंस गए हैं, हैक हो गए, उसको रीपेमेंट मिलेगा। ये वाला डेडलाइन चल रहा है। तो ये लंबा लंबा खींच रहे, यहाँ पर देखिए ऑर्डर है, डॉक्यूमेंट है और इसके अंदर आप पढ़ सकते हैं कि जापान का टाइमिंग इस लोगों ने दिया गया है 31 अक्टूबर 2023 से लेके 31 अक्टूबर 2024 के अंदर रीपेमेंट की यहाँ पर बातें चल रही है। नेक्स्ट यहाँ पर न्यूज़ के बारे में बात करेंगे तो जो नेक्स्ट न्यूज़ है P Y U S D नाम का स्टेबल कॉइन ज़्यादा फेमस हो रहा है, हर एक एक्सचेंज के अंदर लिस्ट हो रहा है। आप कहोगे कि ऐसे तो स्टेबल कॉइन आते जाते रहते हैं, उसमें क्या नया है? बट नया ये है, एक पेपाल का स्टेबल कॉइन है। देखिए अमेरिका कैसे कर रहा है काम, अपनी कंपनी को आगे ला रहा है। देखो ये कोई नहीं, इसके बारे में वो बात भी नहीं करेंगे कि ये गड़बड़ है, इसमें जांच होनी चाहिए, कोई बात नहीं होगी। ये भी आप देख रहे होंगे कि कोइनबेस के अंदर ओनली एक ही न्यूज़ आया, उसके बाद कोई न्यूज़ नहीं आया है, क्योंकि वो खुद का है, अमेरिका का है और कहीं ना कहीं उसके अंदर वो मिले हुए हैं। उसके बाद अब ये लोग स्टेबल कॉइन लेके आ गए P Y U S T, इसका यूज़ होगा तो कहीं ना कहीं इसमें गवर्नमेंट का भी हाथ हो सकता है, क्योंकि पेपाल का कॉइन है। जैसे हमारे यहाँ पर इंडिया के अंदर पेटीएम वगैरह चलते हैं, गूगल पे वगैरह, फ़ोन पे वगैरह चलते हैं, वहाँ अमेरिका के अंदर ऐसा ही एप्लीकेशन है पेपाल, जो पेमेंट करने के लिए यूज़ होता है। और वो खुद क्यों इसमें उतरा है, कुछ अच्छा होगा क्रिप्टो तभी तो उतरा होगा, तो इसके अंदर उतर चुका है। बायबिट के साथ साथ काफ़ी सारे एक्सचेंजों के अंदर P Y U S D नाम का स्टेबल कॉइन लिस्ट हो रहा है। और लोगों का ट्रस्ट इसलिए बढ़ेगा क्योंकि पेपाल एक बड़ा कंपनी है, अगर कल जाके बाइनेंस के अंदर आया या तो एक्सेट्रा कोई और एक्सचेंज के अंदर आया तो लोग फिर क्या करेंगे, पेमेंट के लिए USDT या तो USDC को छोड़ के पहले पसंद करेंगे P Y U S D, क्योंकि कुछ सेफ्टी मिलेगा पेपाल के नेम से। अब हम बिटकॉइन के बारे में बात करेंगे, शॉर्ट टर्म करेंगे, लॉन्ग टर्म में बिटकॉइन अच्छा चलेगा, बिटकॉइन एक अच्छे मुकाम पे हासिल करेगा, ऑल टाइम हाई भी मारेगा।
जो कि होल्विंग के आसपास से एक अच्छा रैली शुरू होगा अगर हिस्ट्री को बार बार रिपीट करता है और इस बार भी अगर कर देता है। बट ये जो शॉर्ट टर्म बिटकॉइन के अंदर देखेगा तो डेली टाइम फ्रेम के अंदर जो वॉल्यूम है काफ़ी कम है, अभी भी वॉल्यूम की यहाँ पर कमी है। वही वाला एनालिसिस बन रहा है हर बार कि इसमें वॉल्यूम वाला कोई कैंडल नहीं आया है। देखिए वॉल्यूम डिक्रीज होता हुआ नज़र आ रहा है, चार्ट इधर से ऊपर जाता हुआ नज़र आ रहा है, मतलब कि ये सपोर्ट नहीं हो पा रहा है। जब तक कोई बड़ा कैंडल वॉल्यूम का नहीं लगता है तब तक ये सत्ताईस हज़ार डॉलर को होल्ड नहीं कर पाएगा। तो कैसे क्या होगा, कुछ मेरी तरफ से मतलब जो मुझे लगता है वो शेयर करता हूँ सेटअप, बाकी आप अपने हिसाब से जांच कीजिएगा, सोचिएगा। कल के दिन जैसे Fomc का डाटा हमारे सामने आया, मार्केट में एक रेड कैंडल जो बना था वो कल डाटा आने के बाद बना था, यहाँ से इधर ही रहा है, मतलब कि मार्केट को अगर अभी गिरना भी है तो मार्केट एक बार एसएल उड़ाएगा। मेरे हिसाब से अभी इसने एसएल नहीं उड़ाया है, ऊपर का एसएल नहीं गया है। डाटा आने के बाद बिटकॉइन सत्ताईस हज़ार चार सौ पाँच सौ वाला जो एसएल है वो नहीं गया है, तो मेरे हिसाब से एक बार इसके ऊपर ट्राई होगी, एक बार इसके ऊपर ट्राई होगी, जो कि यहाँ पर एक शॉर्ट टर्म स्केल्प टाइप का ट्रेड आप खेल सकते हैं। बट मे बी लॉन्ग को आप अवॉइड कर सकते हो, ये ज़्यादा रिस्की है। शॉर्ट को कर सकते हो जब बिटकॉइन का प्राइस सत्ताईस तीन सौ चार सौ के आसपास आए तब। अगर इसके ऊपर आए तो वहाँ से शॉर्ट करना है, एक स्केल्प टाइप का शॉर्ट खेल लेना है। इसके ऊपर आपको एसएल भी लगाना है अपने हिसाब से, पाँच छः परसेंट चार परसेंट जो भी आप रिस्क लेते हो उसके हिसाब से। एसएल के बिना ट्रेड करना नहीं है, ये मार्केट काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल है, कभी भी कोई भी न्यूज़ प्ले हो सकती है, वॉल्यूम लाने के लिए भी न्यूज़ प्ले हो सकती है, तो वो भी थोड़ा ध्यान रखना। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे कुछ और मार्केट के अंदर क्या चल रहा है, ओल्ड कॉइन के अंदर क्या चल रहा है। तो ओल्ड कॉइन की बात करेंगे तो ओल्ड कॉइन अभी जो चलेंगे पचास साठ परसेंट सत्तर परसेंट दो सौ परसेंट बड़े वाला रैली ओल्ड कॉइन के अंदर एक चार्ट हम हर बार शेयर करते हैं, टोटल थ्री का चार्ट जो कि बिटकॉइन और ईथर को बात करके चार्ट बनता है, वो वाला चार्ट हर बार ऐसा हुआ है, बेयर मार्केट चलता है, पहले कंटिन्यू डाउन जाता है, फिर वो साइडवेज हो जाता है, हर बार ऐसा होता है, साइडवेज हो जाता है। साइडवेज कैसे हुआ, यहाँ पर देखिए, यहाँ से रिजेक्शन हुआ, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ सपोर्ट, यहाँ सपोर्ट, तो हमने बॉक्स बना दिया। ये बॉक्स से जिससे बाहर निकलेगा फिर समझ जाना कि रैली शुरू हुआ। उससे पहले आप ट्रेडिंग कर सकते हो, पचास साठ परसेंट जो मिल रहा है प्रॉफिट बुक करें, नए कॉइन में एंट्री ले, नीचे से बाइंग करे, पार्ट वाइज बाइंग करे, पार्ट वाइज सेलिंग करे। जैसे चार्ट ऊपर का लाइन को ब्रेक आउट करता है फिर रैली शुरू होगा, जैसे ये ब्रेक करता है तब तब तक के लिए ऐसे ही ऐसे ऐसे साइड बेज ही चलने वाला है। ये सीधा सा एनालिसिस है। और फिलहाल आप देखिएगा नीचे यहाँ पर आ चुका है, मतलब कि यहाँ पर भी आप ये ट्रेंड के हिसाब से चल सकते हैं कि इस जोन के ऊपर जैसे आए कुछ पार्ट बना लेने हैं, एंट्री ले लेनी है। जब तक ये चार्ट इधर पहुंचता है तब तक जो आपके ओल्ड कॉइन है अच्छा प्राइस मिलता है वहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लेना है। ब्रेकआउट मिल गया, नया एंट्री बना लेना है, अच्छे आपके फेवरेट ओल्ड कॉइन है। ब्रेकआउट मिलते ही कुछ टाइम वहाँ पे सस्टेन किया 400 बिलियन डॉलर से ऊपर, नया एंट्री मारा और फिर आपको बैठ जाना है लॉन्ग टर्म।
मतलब कि फिर बुल रैली का मज़ा लेना है और आखिर में जाके प्रॉफिट बुक करना है, जो कि ऐसे वीडियो हम बनाएंगे। अभी इतना सा सोचे कि 400 बिलियन डॉलर के आसपास जाता है, नीचे 300 बिलियन डॉलर के आसपास जाता है, 300 से 400 बिलियन डॉलर के अंदर ही ये चार्ट चलता है। ऐसे आपको समझ में ना आए तो मैं आपको प्रीवियस एक बार दिखा देता हूँ। प्रीवियस भी ऐसा ही हुआ था, बेयर मार्केट चला, फिर ये चार्ट ही इसमें फंस गया। देखिए ये चार्ट फंस गया, ब्रेकआउट मिला, ब्रेकआउट के ऊपर सीधा मैंने क्या कहा, बाइंग, जो प्राइस है चल रहा है धीरे धीरे फटाफट बाइंग कर लेना, फिर ये चार्ट मौका नहीं देता है, फिर कंटिन्यू बुल रैली हमें देखने को मिला है, एक काफ़ी बड़ा बुल रैली देखने को मिला है। तो इस बार भी साइडवेज फंसा है, निकलेगा तो फिर हम बुल रैली देखेंगे। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ऐसे ही कंटेंट हम बनाते रहते हैं।